नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। IPL 2025 से पहले भाई साहब सारी टीमों में खलबली मची है। सारी टीमों में भाई साहब अपनी अपनी टीम को मजबूत करने के हिसाब से सारी टीमें बड़े बड़े पैंतरे चल रही हैं। सारी टीमों में शानदार तरीके से बड़ी बड़ी भाई साहब बदलाव हो रहे हैं। कई सारी टीमें बदलाव कर चुके हैं। केकेआर की बात कर लीजिए, बाकी टीमें भी बड़े बड़े फैसले लेने की तैयारी कर रही हैं। लेकिन एक तैयारी एक तैयारी आरसीबी में भी चल रही है भाई साहब, virat kohli की टीम। आरसीबी के बारे में आपको पता है, हमेशा बड़ी टीम रहती है। जिस टीम में virat kohli हो, क्रिस गेल जैसे खिलाड़ी रहे हो, डिविलियर्स जैसे खिलाड़ी रहे हो, भाई साहब वो टीम छोटी तो हो नहीं सकती। तो भाई साहब अब आरसी अभी तक खिताब तो जीत नहीं पाई है। इस बार खबर है कि आरसीबी बहुत बड़ा कदम उठाने वाली है और एक ऐसा कदम उठाने वाली है जिसके बाद हो सकता है कि आरसीबी की किस्मत बदल जाए। ऐसा हो सकता है कि आरसीबी चैंपियन बन जाए। हो सकता है कि आरसीबी का जो भाग्य अभी तक उदय नहीं हुआ था वो किस्मत पलट जाए आरसीबी को लेकर। तो बहुत बड़ी जानकारी आरसीबी को लेकर आ रही है। आपको पता है कि virat kohli RCB की पहचान है। आरसीबी virat kohli से पहचानी जाती है क्योंकि विराट के अलावा आरसीबी में कोई वो भारतीय खिलाड़ी नहीं है जिसके नाम से आरसीबी की पहचान हो। अकेले virat kohli RCB की जिम्मेदारी अपने कंधों पर अभी तक लेते हुए आ रहे हैं। लेकिन अब virat kohli कब तक, सवाल यही है सबसे बड़ा। तो आगे कौन, ये सवाल अब सबसे बड़ा है कि भाई साहब आगे कौन, विराट नहीं तो आगे कौन, क्योंकि टी ट्वेंटी से रिटायरमेंट virat kohli ले ही चुके हैं, कप्तानी पहले छोड़ ही चुके हैं। तो अब आरसीबी में वो खिलाड़ी कौन जिसके नाम पर आरसीबी आगे जाएगी। तो आरसीबी इस बार IPL 2025 में वो कदम उठाने वाली है जिसके दम पर आरसीबी आगे का सोच रही है, फ्यूचर का सोच रही है, virat kohli का रिप्लेसमेंट आरसीबी सोच रही है और कप्तान के तौर पर आरसीबी बड़ा फैसला लेने वाली है। दरअसल अभी तक virat kohli को जब कप्तानी से हटा दिया गया था तब फाफ डुप्लेसिस को कप्तान बना दिया गया था। फाफ डुप्लेसिस भी कप्तानी में कोई कमाल नहीं कर पाए, फाफ डुप्लेसिस भी आरसीबी को चैंपियन नहीं बना पाए। आ, लेकिन अब क्या होगा कि खबर यह है कि आरसीबी फाफ डुप्लेसिस को हटाने की तैयारी अब कर चुकी है और फाफ डुप्लेसिस की जगह अब KL Rahul, जी हां, KL Rahul को कप्तान बनाया जा सकता है। IPL 2025 में KL Rahul RCB के कैप्टन बन सकते हैं। ये बहुत बड़ी जानकारी आई है। आरसीबी के कैप्टन के तौर पर राहुल से बात की जा रही है, राहुल को मनाया जा रहा है, राहुल आरसीबी में जा सकते हैं, कप्तान बनेंगे, ओपनर के तौर पर राहुल के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी होगी। दरअसल राहुल कई टीमों में कप्तानी कर चुके हैं। पंजाब की बात कर लीजिए, वहां से आए, फिर यहां पर आप लखनऊ की बात कर लीजिए, यहां पर लगातार राहुल की कप्तानी की तारीफ भी हुई थी। गौतम गंभीर के साथ मिलकर राहुल ने दो बार लखनऊ को सुपर फोर में भी पहुंचाया था, आ, लेकिन हालांकि लखनऊ जीत नहीं पाई, लेकिन प्रदर्शन राहुल की कप्तानी में अच्छा रहा था। राहुल ने पिछले दो सालों में लगातार अच्छी बल्लेबाजी भी की है, शतक भी कई राहुल राहुल ने लगाए हैं। तो ऐसे में राहुल के ऊपर जिम्मेदारी दी जा सकती है। खबर यह कि राहुल लखनऊ को छोड़ने वाले हैं और आरसीबी में जाकर कैप्टन बनने वाले हैं। आरसीबी को दो फायदे होंगे, एक तो फ्यूचर का एक खिलाड़ी मिल जाएगा जो virat kohli को रिप्लेसमेंट करेगा, क्योंकि राहुल की पहचान भी है, राहुल को लोग पसंद भी करते हैं, एक फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के तौर पर अच्छा खिलाड़ी भी मिल जाएगा, एक अच्छा कैप्टन भी मिल जाएगा, एक अच्छा बल्लेबाज भी मिल जाएगा। तो यह फायदा आरसीबी को हो सकता है, क्योंकि virat kohli को अब ज्यादा लगता नहीं है कि ज्यादा दिन आईपीएल खेलेंगे, क्योंकि टी ट्वेंटी से रिटायरमेंट virat kohli ले चुके हैं। ऐसे में अब विराट का रिप्लेसमेंट खोजना आरसीबी ने शुरू कर दिया है और KL Rahul से उसको लेकर बातचीत लगातार चल रही है। तो आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि KL Rahul RCB के कैप्टन के तौर पर सही कैंडिडेट हैं, सही खिलाड़ी हैं? कमेंट करके बताइएगा। और क्या राहुल के आने के बाद आरसीबी की किस्मत पलट सकती है, यह भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.